करई खेसर बिirikt लेर्निग अध्योग स्थीष्टिकीश ठिक सर्थ प्वालन अध्योग morning चाने डीटने पर इस कोतितिटाथ हूं बइंप विफोर MR बात की हमे लिकर सही कॉर्स दाचिधंब भight फालो करने जा रहे हैं ओपन इंट्रो स्ट्टिस्टिक्स ये फ्रीली अवेलेबल बुक है आप इसको फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं आप को सारे का सारा स्टफ यहां पे मिल जाएगा अगर आपको यूट्यूब वीडियोस चाहिए तो आपको यूट्यूब वीडियोस भी मिल जाएगी इसकी अगर आपको स्लाइड्स चाहिए तो आपको इसकी स्लाइड्स भी चैप्टर वाइस मिल जाएगी अगर आपको लैब्स चाहिए तो इसकी लैब्स भी आपको मिल जाएगी और in labs को आप कर सकते हैं आर के थ्रू, pasta के थ्रू, tidyverse के थ्रू jamovi के थ्रू, sas के थ्रू तो basically हम मेंली focus करेंगे stata, jamovi and are tidyverse तो आप अपनी मरजी से देख लीजिएगा किस तरह से करना है और कुछ और बहुत सारी चीज़े हैं और ये बुक जो है फालू की जाती है उनिवर्टी अफ शिकागो में हारवर्ड में और बहुत सारी जगों पे तो आप ये देख लेए हारवर्ड कोर्स की कोर्स आउटलाइन है जिसमें उसने जो है वो ओपन इंट्रो स्टेट्स की ये ओपन इंट्रो चप्टर वन ओपन इंट्रो चप्टर टू ये रेखे ओई मीन्स ओपन इंट्रो तो ये चप्टर सेमन और तो हम इसको स्टेप बी स्टेप इस कोर्स में करने जा रहे हैं तो let's see, let's start with introduction to data ठीक है जी सबसे पहले हम कुछ बहुत basic concepts समयने की कोशिश करते हैं उन concepts मेंसे पहली चीज जो होती है वो होती है control group and treatment group तो पहला case study हमारे पास जो आ रहा है वो आ रहा है कि जी हम जो है वो अगर यह मारा objective क्या है कि हम यह देखना चाहते हैं कि एक cognitive behavior therapy जो है वो क्या chronic fatigue syndrome के लिए effective है या नहीं है तो chronic fatigue syndrome कहलें कि एक ऐसी थकावट एक ऐसी permanent आपको tiredness फील करना कि एवन आपकी sleep cycle और यह सारा कुछ normal हो फिर भी यू feel tired तो अब उसमें जो है वो 142 patients recruit हुए जिसमें से 60 patients जो है वो enter हुए study में और बाद में उसमें से भी 7 patients जो है वो drop हो जाएंगे तो basically अब हम ही इसको दो groups में divide कर लेना है एक आपके पास जो है वो treatment group वो होगा जिसको हम therapy दे रहे हैं और control group वो होगा जिसको हम कुछ भी नहीं दे रहे हैं कोई हम उनको कह रहे हैं कि आप जो है वो बस ठीक है as it is तो अब basically जैसे आपने ये जो है वो covid में vaccination trials हुए तो उन vaccination trials में क्या था कि कुछ लोगों को placebo दे दिया जाता था means पानी वाला injection ऐसे just एक neutral सा injection दे दिया जाता था और कुछ लोगों को vaccination दी जाती थी उसके माग वो data लेके उसको जो है वो फिर हम देखेंगे blind, single blind, double blind experiments तो वो data जो है वो decode करके उसको देखा जाता था कि जिनको vaccination दी उनको covid होने के क्या chances हुए और जिनको vaccination नहीं दी उनको covid होने क्या chances हुए तो यहां पे मारे पास दो किसम के groups हैं एक group को हमने cognitive behavior therapy दी है दूसरे को हमने cognitive behavior therapy नहीं की तो हम देखते हैं कि इस से हमारे पास तो हम अब इन दोनों groups का देखते हैं कि treatment group और control group का क्या result साए तो हमने जब इनको जो है वो groups में divide किया तो seven patients जो है वो और drop हो गए तीन treatment group से और four control group से तो यह जो drop होना है यह जो process होता है इसको हम कहते हैं attrition हो गई आपका sample size कम रह गया अब आप देखें तो treatment group जिनको cognitive therapy की उसमें से 19 लोग कहते हैं 19 लोग कहते हैं out of 27 कि they got उनको कुछ जो है वो अराम आ गया तो और control group में से पांच लोग कहते हैं 26 में से तो यह 19 out of 27 70% लोगों को good outcome आई उन लोगों को जिनको cognitive therapy की और जिन लोगों को जो है वो नहीं की उन में से 19 परसेंट आई तो इसका मतलब ट्रीटमेंट देना और ट्रीटमेंट ना देने में जो फरक आया है यह roughly 50 परसेंट है यह बहुत बड़ा फरक है लेकिन अभी हम इस वकत इस पे बहुत ज़दा बात नहीं करेंगे हम लगे गाई है कि यह रियल डिफरेंस है तो हम यह जो है वो फर्ज करें एक कौइंग को टास्क करते हैं तो 50 एड्स और 50 टेल नहीं आते बहुत सकता है 48 एड्स फॉर्टी तू टेल्स आजाएं 56 एड्स आजाएं 44 टेल्स आजाएं तो अब क्या हम कहा दें कि वो जो है coin fair नहीं है तो एक by chance difference होता है तो वो difference जो 56 और 44 आ रहा है 52 और 48 आ रहा है 49 और 51 आ रहा है तो 50 से different तो है but not very different तो हम कहेंगे कि ये just एक by chance variation है लेकिन ये जो 70 और 19 का gap है 51 परसेंट तो ये काफी बड़ा नजर आता है ये शायद by chance नहीं है ये किसी natural variation की वज़ा से नहीं है वज़ा से शायद नहीं है लेकिन इन चीज़ों को हम जाके chapter 6, 7 में detail में देखेंगे कि क्या चीज़ हो रही है तो इसका मतलग ये रहा है कि ये difference quite large है और जब इतना large है तो ये natural variation नहीं है अब स्वाल ये पैदा होता है कि क्या इस study के results को हम सारे other patients के लिए generalize कर सकते हैं तो kindly आप सोचिए अब इसमें हम अब यहां से हम basic सीखने की कोशिश कर रहे है अब दिखें ये volunteers थे जो volunteers होते हैं वो different होते हैं than जो randomly pick किये जाते हैं फिर हम देखेंगे random sampling क्या होती है और क्या चीज़े हैं तो ये जो लोग हैं ये volunteers थे volunteers different होते हैं than जो लोग randomly pick किये जाते हैं तो यह results शायद generalize नहीं किये जा सकते हैं सारी population के लिए तो इसलिए हम इन results को generalize नहीं कर सकते हैं और यह कुछ certain characteristics रखने वाले लोगों के लिए valid होंगे data basics अब हम देखते हैं कि data basics में क्या क्या चीज़े हैं तो आप देखे तो हमने एक class में data click किया कि आपका gender क्या है आप introvert है एक्स्टरोवर्ट है आप का sleep time क्या है bedtime क्या है आपने कितने कप चाइपी है आप इस course को पढ़ने में कितने डरे हुए हैं कितने डरे हुए हैं तो हम नहीं स्वाल पोछा जब यह स्वाल पोछा तो हम यह कुछ wrongs मेले अब देखे जेंडर ये एक variable है जो number one student था उसने का जी male उसने का extra word उसने का जी level three पर फियर फील करता हूं second student जो था वो female है उसने का जी मैं एक्स्ट्रोवर्ड हूँ मैं एक्स्ट्रोवर्ड मीन्स के मैं खुला डुला हूँ और इंट्रोवर्ड मीन्स के मैं जो है वो जरा अपनी जात में गूर रहने वाला ड्रेड उसने का जी मैं जरा कम डरी हूई हूँ female, extrovert, introvert अब ये हर वो जो है वो एक single person के data को show करती है और ये data इस form में जब आ जाता है तो इसको हम कहते है data matrix data matrix तो basically ये एक और किसी individual observation को देखेंगे तो ये observation है ये आपका gender एक variable है ये एक variable है, dread एक variable है अब देखे, तो हम सारे variable कोई भी जो variable है इसको दो categories में divide किया जा सकता है categorical और numerical categorical variable फर्दर दो categories में divide होता है एक होता है ordinal एक होता है regular categorical और numerical variable दो तरह का होता है एक continuous, एक discrete अभी आमें इन की जो है वो चारों की चारें जो है वो देख लेते हैं gender अब gender में आप सिर्फ दोई चीज़ें करेंगे male, female तो ये categorical variable है और ये categorical में से भी regular categorical है इसमें सिर्फ आप चीज़ों के name कर सकते हैं आप चीज़ों को just normal culture आप उनको एक लिहाँ से कह सकते हैं ये इस तरह किया ये इस तरह किया that's it तो gender जो है ये categorical variable है sleep, सोचिए जरा sleep किसीने का 5 गंटे, किसीने का 7 गंटे किसीने 5 शरीया 5 गंटे किसीने 6 शरीया 7 गंटे तो ये एक लिहाँ से numerical variable हो किया अब चुमकर कोई बंदा 5 गंटे और 6 गंटे के दरमियान infinite values हैं कोई 5 गंटे 5 मिनट 10 seconds हो या कोई 5 गंटे 5 मिनट 5 seconds हो या कोई तो इस तरह से numerical है लेकिं continuous है अब अगर सिरफ मैंने ये पूछा होता कि कितने गंटे सोए तो कोई 5 गंटे कोई 6 गंटे कोई 7, 8, 9, 10, 11, 12 तो in that case ये numerical होगा और discrete होगा क्योंकि values क्या हो रही है jump ले रहे हैं 5 गंटे के बाद कितने आर 6 के बाद 7 लेकिन इस वकत हमने पूछा है कि आपका जो है वो वी तो किसने का 5 गंटे 2 मिनट 5 गंटे तो ये इसलिए sleep जो है यहाँ पे numerical है और continuous है well bed time के बारे मैं सोची है bed time basically categorical और ardenal है हमने का जी 12 बचकर 5 मिनट 10 बचकर 10 मिनट 11 बचकर 5 मिनट तो और जो बन्दा पहले सोया बाद में सोया बस इसको हमने जो है वो कह दिया ordinal लेकिन ये slides confusing है अभी आगे चलके देखते है countries तो मैंने यहाँ पे question को change कर दिया cup of tis तो आपने कल और आज में कितने cup of tis लिये हैं किसी ने का जी 2 किसी ने का है चार किसी ने का छे किसी ने का आठ किसी ने का साथ किसी ने का तीन तो ये numerical variable है और discrete है आपने चार cup of tis पी है या पांच पी है या छे पी है या साथ है या आठ है सवा चार नहीं है सवा पांच नहीं है इसी तरह से अगर आपने countries विजट किया है तो आपने चले चाहे मैं तो फिर भी शायद कुछ सवा डेर्ड पौने दो वाली चीज़ हो लेकिन countries विजट करने में तो या आपने एक country विजट किया है या दो किया है या तीन किया है या चार किया है तो ये numerical and discrete है सोचिए जी ज़रा ड्रेड जो है ये कौन सा विरियेबल है इस ड्रेड अकांटिनस विरियेबल इस इपहले तो बात देखें कि क्या ये numerical है या categorical है तो हमने once लेके पांच तक इसकी categories दी है तो ये categorical है लेकिन आप देखें तो जो one है जो two है three है four है तो ये basically एक खौफ इस course में डर्क का एक level बता रहे है तो ये categorical है लेकिन इसमें natural है one two three four five तो पांच values हैं तो ये order मुझूद है तो अगर ये order मुझूद होगा तो हम कहेंगे कि ये categorical and ordinal variable है इसको numerical भी कह सकते हैं one two three four five लेकिन इस वकट हम ये कहते हैं बहुत डर लगा हुए है थोड़ा डर लगा हुए है थोड़ा दन कोई खास नहीं है बिलकुल भी नहीं लगा हुआ डर नहीं लगा हुआ बिलकुल भी नहीं लगा हुआ तो ये पांच categories हो सकते हैं excellent, very good, neutral, not good, worse तो यह बिसिकली इस तरह से केटेगोरिकल अर्डिनल वेरियोबल है तो हमने अभी तक की जो बात इसमें की है एक हमने का जी कि एक आपके पास treatment group होता है एक control group होता है ट्रीट्मेंट group होता है जिस पे आप कोई चीज operate करते हैं आप किसी को medicine देते हैं आप किसी को ट्रेनिंग देते हैं आप किसी को स्टाइपन्ट देते हैं आप किसी को जो है वो एक खास ग्रूप मीटिंग में लेके जाते हैं और कंट्रोल ग्रूप कौन सा होता है जो कंपेरेबल ग्रूप होता है लेकिन उस तरह की कोई भी जो है वो इंटरवेंशन नहीं क जाती और दूसरी बात आमने की जी वेरियेबल वेरियेबल में आमने का कि मारे पास दो तरह के वेरियेबल्स हैं केटेगॉरिकल वेरियेबल्स हैं केटेगॉरिकल वेरियेबल्स फर्दर जो है वो केटेगरीज रेगुलर केटेगरीज केटेगरीज बट विद आर्डर और मैं आमने कहा जी एक numerical continuous है जिसमें एक value एक जो है वो interval के दरमें infinite values आ सकती है मेरी height जो है वो 68 inches 69 inches के दरमें infinite values हो सकती है तो इसी तरह से numerical discrete में क्या होता है कि values discrete जो है वो at jumps take place करती है तो what type of variable is a telephone area code तो पाकिस्तान का telephone area code अफगानिस्तान का telephone area code बंगलादेश का telephone area code इंडिया का telephone area code सिरी लंका का telephone area code निपाल बुटान ठीक है जी इरान तो चाइना तो ये basically आप देखे तो ये कोई area code एक code है ऐसे जीरो नाइन वन होना और जीरो नाइन टू होना जीरो नाइन थ्री होना जीरो एट टू होना ये कोई खास मीनिंग नहीं रखता तो इसलिए it should be a categorical variable regular categorical variable जी तो ये scatter plot पे क्या बात है scatter plot को किस तरह से देखना है इस पे हमारी बात बात में होगी take care झाल झाल कर झाल कर दो कर दो झाल झाल झाल